तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी के बीच class 10th का मैथ का वायरल पेपर आ गया है। तो इस वीडियो को जितना हो सकता है अपने दोस्तों के सभी दोस्तों को पास शेयर कर दीजिएगा। गणित का वायरल क्वेश्चन आ गया है, चलिए हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है आपको, क्या है 30 ऑब्जेक्टिव इसमें होगा। कितना होगा? 30 ऑब्जेक्टिव होता है और उसके बाद सब्जेक्टिव होता है। चलिए हम लोग क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है कि समीकरण x प्लस वाई बराबर चौदह और x माइनस वाई बराबर को हल करने पर x और y का मान क्या होगा। तो याद रखिएगा x और y बराबर इस यहाँ पर समीकरण निकाल के आंसर आएगा, इसका ऑप्शन नंबर ए आएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। ठीक है, दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि यदि दो संख्याओं का अंतर 26 हो और उनमें से एक संख्या दूसरी संख्या की 3 गुनी हो तो रैखिक समीकरण क्या होगा। तो इसका दूसरा का right answer option number C होगा, यानी x माइनस वाई बराबर छब्बीस और x बराबर थ्री वाई, यानी दूसरा का ऑप्शन नंबर सी होगा इसका राइट आंसर। चलिए लिख लीजिएगा आंसर। ठीक है, थ्री नंबर क्वेश्चन है कि दो संपूरक कोणों का योग कितना होता है। थ्री का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नवासी डिग्री होता है, एट्टी नाइन थ्री का ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए फोर नंबर क्वेश्चन है कि यदि दो व्यक्ति का सम्मिलित आमदनी आठ हज़ार रुपया और उसकी आमदनी का अनुपात नौ अनुपात सात हो तो पहले व्यक्ति का आमदनी बोल रहा है। ठीक है, देखिए आठ हज़ार को, ठीक है, सात सौ चौदह दो सोलह, ठीक है, सोलह पच्चीस अस्सी यानी कितना हो जाएगा पाँच सौ रुपया। तो बोला क्या है कि पहले आमदनी पहले आदमी का तो नौ गुने पाँच हज़ार, नौ पच्चीस पैंतालीस, पैंतालीस हज़ार कहाँ है, पैंतालीस हज़ार ऑप्शन नंबर बी में हो जाएगा। ठीक है, यहाँ ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, फोर का फोर का बी हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, चलिए फोर का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइव नंबर क्वेश्चन है कि समीकरण A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो है और A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो का हल अद्वितीय होगा यदि यहाँ पर A one plus X plus ये समीकरण है तो फाइव का आंसर आपका होगा option number B, A one by A two not equal to B one by B two. ठीक है, फाइव का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर फाइव का बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर कि समकोण त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा कौन होती है। आप सभी को पता होता है कि समकोण त्रिभुज है ए और बी और सी। तो पाइथागोरस प्रमेय से आप सभी लोग जानते हैं कि क्या होता है, एच एच स्क्वायर बराबर P square plus B square, यानी सबसे बड़ी कर्ण होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए अगला है सेवन नंबर क्वेश्चन कि sine theta into cos theta का मान क्या होता है। तो आप सभी को पता है कि इसका मान एक होता है जितने भी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, यदि कॉस थीटा यदि कॉस थीटा इक्कीस बाई उनतीस है तो साइन थीटा का मान क्या होगा, ठीक है। तो यानी कॉस थीटा बराबर इक्कीस बाई उनतीस है, ठीक है, यानी कॉस बराबर क्या होता है, बी क्या होता है, बी बटा एच होता है, यानी यहाँ से पी निकाल लीजिएगा, उसके बाद साइन थीटा का मान निकाल दीजिएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा एट का ऑप्शन नंबर बी बीस बाई उनतीस इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, समकोण नाइन नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, समकोण त्रिभुज में कर्ण और भुजा मिलाकर केंद्र निर्देश कोण थीटा बनाती है तो क्या कहलाती है, तो याद रखिएगा इसका right answer option number A हो जाएगा, ठीक है, आधार इसका, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चलिए अगला क्वेश्चन, यदि साइन थीटा बराबर कॉस थीटा है तो थीटा का मान क्या होगा, तो याद रखिएगा इसका 45 डिग्री मान होगा, ठीक है, 45 डिग्री इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है आप सभी लोग के सामने कि कॉसेक 90 माइनस थीटा का मान क्या होता है, तो आप सभी को पता है सेक थीटा होता है, ठीक है, क्या होगा, सेक थीटा। चलिए अगला क्वेश्चन बारह नंबर क्वेश्चन है कि साइन अठारह बाई कॉस बहत्तर डिग्री का मान क्या होता है, तो आप सभी को पता होगा इसका मान क्या होगा, एक होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी बारह का डी हो जाएगा। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन के मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, तो याद रखिएगा मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो जीरो होता है, ठीक है। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन की एक एक्स निर्देशांक क्या कहलाता है, एक्स निर्देशांक भुज कहलाता है, ठीक है, वाई निर्देशांक कोटि कहलाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, एक्स निर्देशांक option number A right answer होगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि एक्स अक्ष पर वाई निर्देशांक का मान क्या होता है, एक्स अक्ष पर वाई निर्देशांक का मान क्या होता है, तो जीरो होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पंद्रह का। चलिए अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर, ठीक है, ये पंद्रह था। सोलह देखिए कि किस चतुर्थांश में भुज और कोटि दोनों ऋणात्मक होते हैं, तो याद रखिएगा तृतीय में, किसमें, तृतीय, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए अगला है सत्रह नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, कि मूल बिंदु से बिंदु थ्री और फोर की दूरी, यानी देखिए चार तीन तिया नौ और प्लस चार चक सोलह, तो कितना हो जाएगा पच्चीस, यानी इसका पाँच हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है बिंदु ए ए बी तथा माइनस ए बी के बीच के दूरी, तो याद रखिएगा इसका ए बी फार्मूला से ज्ञात करना है, root two into root under A square plus B square होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ठीक है, एक मिनट, अगला क्वेश्चन है कि बिंदु एक्स वन वाई वन तथा एक्स टू वाई टू को मिलाने वाली रेखाखंड, ये आपका उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, ठीक है।
ये को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु का भुज क्या होगा? तो याद रखिएगा इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, X one plus X two by two हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? मध्य बिंदु का X one plus X two by two. अगला है बीस नंबर क्वेश्चन है, ये बीस नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, कि बिंदु एक्स वन और एक्स टू मिलाने वाली रेखा को इतना अनुपात में विभाजित करता है, तो इसका फार्मूला होगा ऑप्शन नंबर बी, ये बीस का आंसर है, ठीक है। M one X two plus M two X one by M one plus X two, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? तो हाफ गुने आधार गुने ऊंचाई होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए। बाईस नंबर क्वेश्चन है, यदि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात चौसठ अनुपात एक सौ एक सौ इक्कीस है तो संगत भुजाओं का अनुपात क्या होगा? तो इसका right answer option number A होगा आठ अनुपात, इसका वर्ग का, ठीक है, अनुपात होता है आठ अनुपात ग्यारह हो जाएगा। बेलन तेईस नंबर क्वेश्चन है कि बेलन का आयतन क्या होगा? तो आप सभी को पता है पाई आर स्क्वायर एच होता है। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन है, तेजी से कि त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करें जिसका आधार पच्चीस सेंटीमीटर ऊंचाई दस पॉइंट एट सेंटीमीटर है, तो चौबीस का सॉरी चौबीस का आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा एक सौ पैंतीस सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन, गोला का आयतन क्या होता है? तो याद रखिएगा four by pi four by three pi R cube होता है, ठीक है। चलिए सिक्स छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि वर्ग चिन्ह का मान क्या होता है? तो याद रखिएगा छब्बीस का बी हो जाएगा उच्चतम सीमा प्लस न्यूनतम सीमा बाई टू, इसका राइट आंसर होगा छब्बीस का बी। चलिए अगला है सत्ताईस नंबर कि यदि पांच प्रेक्षणों x, x plus two, x plus four और एक्स प्लस सिक्स तथा एक्स प्लस एट का मान ग्यारह है तो इसका मान एक्स का मान ज्ञात करना है। तो सत्ताईस का बिल्कुल राइट आंसर आपको बताकर हमें बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है, आपको निकाल लेना है, ठीक है। देखिए x plus x plus two और एक्स प्लस फोर, यहाँ पर सबको जोड़ को जोड़ देना है और उसके कुल कुल संख्याओं का योग और कुल संख्या और यहाँ पर माध्य को गुना कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला उसको आपको आंसर बताना है, सत्ताईस का आपका आंसर बताना है कि कितना है आप सभी लोगों को, ठीक है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन के निम्नलिखित में कौन केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है? तो अट्ठाईस का जितने भी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर होगा परिसर, ठीक है। चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किसका मान आलेख की सहायता से नहीं ज्ञात किया जा सकता है? तो माध्य नहीं ज्ञात किया जा सकता है आलेख की सहायता से, ठीक है। चलिए लास्ट और तीस नंबर लास्ट क्वेश्चन है कि संचयी बारंबारता सारणी का उपयोग किसके निर्धारण में होता है? तो याद रखिएगा इनमें से सभी माध्य, माध्यिका, बहुलक ये सभी में होता है। तो चलिए आज का सेशन आप सभी को सब्जेक्टिव के, के लिए हमारे चैनल पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ उस पर आप लोग जाकर जुड़ सकते हैं, वहीं पे मिलेगा।